महत्वा कांच योजना लाडली बहना योजना जो चल रही है जिसमें मासी के 1000 रुपे हमारी बहनों को दिया जाएगा उस योजना पर आपको गाना है पिस मिनिट है आपके पास और मंडलों का जो क्रम है वो इस तरह से है पहले क्रम पर है स्री आदर्स भजन मंडल दोड़ी दूसरे क्रम पर है स्री ओम भजन मंडल माली सिलपटी और तीसरे क्रम पर है स्री बालाजी भजन मंडल पज्यामा और चोथे क्रम पर है स्री बाल गोपाल भजन मंडल भोपाल और पांचवे क्रम पर है स्री सिव जोती सरगम भजन मंडल भयाबारी और छटवे क्रम पर है श्री नागराग भिजन मंदल बालाजी मंदर इटार से इस तरह मंदल अपना क्रम और समय के साथ थोड़ा सा समय की बात भिता तो रहती है पर लेट नहीं करें विलकुर समय के साथ क्योंकि माहूल आप लोग भी देख रहे हैं बस कल से थोड़ा से खुला हुआ है इसलिए ह समय में जायते हैं कि आप लोग भी अपने जहां से आए हैं वहां समय से पहुच जाए और अपन भी कारगरम को सही समय में अंजाम दे पाएं तो ठीके साथ चेक वेक अगर हो गया हो तो आप श्री आदर्स कलामंडल दवड़ी जीला वैतुल मंच पार उपास्तित हलो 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 चेक हलो परदा नहीं होता हंसलो के आगे कोई परदा नहीं होता और कड़े परिस्रम का कोई बिकल्प नहीं होता दिल में हो जजबा गुशकर दिखाने का तो मेरे भाई जलते दिये को भी आधियों का डर नहीं होता जलते दिये को भी आंधियों का डर नहीं हुता और इनके बाद पिलकुल समय के साथ श्री ओम भजन मंडल माली सिल्पटी अपनी पूरी तैयारी के साथ भिया मंज के करीब जाए और उनके बाद श्री बालाजी भजन मंडल पचामा क्रम से तैयार रहे ठीक है आप चेक भी करें हलो जैसे ही राद है हलो जैसे ही राद है हलो जैसे ही राद है हलो भी यत लू के नजर को बदलो तो नजारे बदल जाते हैं कि नजर को बदलो तो नजारे बदल जाते हैं और सोच को बदलो तो सितारे बदल जाते हैं कस्तियां बदलने की जरूरत नहीं है साथियों दिसा को बदलो कि नारा खुद बखुद बदल जाता है कि नारा खुद बखुद बदल जाता ह और जोरदार तालियों से स्वागत करें हमारे मंचाशीन मंदल का और इनके बाद समय के साथ समा बांधना है कारकरम को उंजाम देना है 15 बादमीय बैब महाँब fix be ras देखा नहीं क्या हुसला बुलंद कर रास्टों पे चल दे क्या हुसला बुलंद कर रास्तों पे चल दे तुझे तो मुकाम बिल जाएगा क्या बात बैठ कर अकेला तुप पहल कर देख तुझको काफिला खुद बाखुद मिल जाएगा तुझको काफिला खुद बाखुद मिल जाएगा ठीक है चेक करें अधिवाशी अजजले लेकिन इतना विसाल भव्यायोजन जिस जनता जनारदन ने यहां पर यह निरूपीत किया है सारे लोग हमारे केशानबर्ग के हैं जो महनत करते हैं और इस तरह राम नाम के इस पावम गंगा में अपने महनत का थन यहां पर उप्योग करते हैं तो मैं इनके लिए हमारे किशानबर्ग की जोद्ले लोगquito कि इस सम्मान में एक बात किया ना चाहूंगा, कि सम्मान हर क्रसक का, कि सम्मान हर क्रसक का बंदन से कम नहीं, इनका गली बगीचा नंदन से कम नहीं, धर्ती के ये खोदा है, जो सब का पेड भरते हैं, इनके चरन की माटी चंदन से कम नहीं, इनके चरन की माटी चंदन से कम हो लो इनके आने होगी रोस्णी तो इनके आने से ही होगी ठीक है साथ चेक पे कर लें आपनो जीला फोपाल को बहुत अच्छी प्रस्तुती भीया धन्यवाद और आपके सामने जाना पैचाना श्री नांग राच नांग और राच का और ही कुछ बात है भीया पबलिक को नीद आ रही है ऐसा सुना है भीया नांग और राच का कुछ और ही बात है नामी ऐसा कुछ है कि नांग राच पबलिक को एक बार जगा दे भीया नांग और राच आपके बीच में मजबर समर्फित है और नांग राच किसे कहते हैं आप जान मिलेंगे और देख भी लेंगे भीया नांग राच मंडल का नाम नाग और राच आप यह बहुती बड़ी ख़तरनाक बात है नांग किसे कहते हैं और राच किसे कहते हैं इसका आगे बैस भाई बताएगे कि नाग और राच का राच क्या है नाग राच का सुना है जिसे डसले उसे पाणी भी नहीं मांगता ऐसा हमने सुना है नाग और राच तो यह नाग और राच अपने सामने पेस है आगे देखें क्या होता है नाग और राच का राच बहुत सुना है बिया नाग और राच का नाम अब आगे मंच पर देखते हैं कि यह करते क्या है और दिखाते क्या है बहुत है धन्यवाद मैजबाई हम और आप दिल और जान से जुड़े ऐसा हमें लगता है पर अब आपकी बारी है कि आप हमारे दिल में राच करते है या पब्लीक के दिल में राच करते है यह तो आप हमें मंच के वक्त ही बताओगे मैजबाई बहुत धन्यवाद हलो और राच पूछ लिया है नाग राच का बहुत बढ़िया यह हमारे भाई साब जो मैजबाई जी पुरी यूनिटी के साथ हमारे मनोरंजन के लिए हमारा यह फाइनल राउंड जो निनायक दोर चलना था उसका यह अंतिम मंडले साथ इन्होंने इस रामसिता के छेतर में जो हसरत हसिल की है आज समराट गायकों में जनका नाम गना जाता है ये कला कोशल भुद्धी मत्ता और बिधाएं साब ऐसी हासिल नहीं होते हैं भारी मसकत महना कोशीज उसके बाद ही यहां इस इस थान को बाते हैं इनके लिए मुझे एक लाइन यादाईए कि समय पर जो खाता उसी का मान होता है समय पर खाओ जो खाता है उसी का मान होता है और बेदना में छुपा मधुर बर्दान होता है और स्राजन में झेलता जो चोट छेनी और हतोडा की मेरे भाईयों वही पत्थर मंदिर में कभी भगवान होता है वैसे तो पत्थर खेतों में भी पड़े रहते पर पूझे कहां जाते है तो ये ऐसे है साहब इनके लिए एक बार जोरदार दालिया होनी चाहिए अनके बार परमादरनि स्री दिनू दर्वय जी सुरहनर बरकड बाभु जी सरी राजिस वाडीबादी शीं पीतेस्वर रसाओ जीं सरी बलराम याद्व जीं स्री मंगल चंगले जी स्री सिर्टन हनोते जी आप सभी सम्मानी जनों से हम निबेदन करते हैं कि आप आएं और मंच पर अपना असन ग्रैंट करें और ये सेमी फाइनल का दौर चल रहा है दिरनायक दौर है तो आप आकर के और मंच पर बेठे शर्शमान धन्यवाद